हेलो फ्रेंड्स, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं Arabi ke Patte ki sabji आपसे शेयर करने आई हूँ। ये दिखती बिल्कुल मछली की तरह है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। इसे मैं उड़द दाल के साथ बनाऊंगी। बड़े से बाउल से आधा बाउल से भी कम मैं उड़द दाल ली हूँ। इसको दो तीन पानी से धो के पूरे रात के लिए फूलने के लिए रख दी थी और सुबह इसे मैं धो कर दो तीन पानी से धोकर इसके दाल को मिक्सी में डालूंगी। मिक्सी के पॉट में इस तरह से सारे को सारी दाल आप डाल दीजिएगा और एक कप पानी डालिएगा और इसे मैं एक से दो मिनट लगातार चलाऊंगी। बारीक पेस्ट चाहिए इसका, बहुत मस्त पिस जाएगी ये आपकी। देखिए कितना बारीक पेस्ट तैयार हो गया है। इसी तरह का हमें पेस्ट चाहिए। अब इसे बड़े से बाउल में मैं निकाल लूँगी सबको। और इसको क्या है ना, हाथ में हल्का सा पानी लगाकर अच्छे से एक मिनट के लिए आप फेंट लीजिएगा। इससे क्या है ना, Arabi ke Patte ki sabji बहुत टेस्टी बनेगी। इसको इस तरह से आप फेंट लीजिएगा और नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा इसमें दाल के हिसाब से। और इसको भी डाल के अच्छे से आप इसे मिला लीजिएगा। मैं मिला ली हूँ और चार पांच Arabi ke Patte ली हूँ। और Arabi ke Patte में जो सबसे बड़ी साइज़ की जो पत्ती है ना, उसको पहले रखिएगा और पत्ते के पीछे जो डंठल होता है उसको थोड़ा चाकू से काट के फ्लैट कर दीजिएगा, चिकना जैसा दब जाएगी, बिल्कुल उठा हुआ नहीं होगा। और ये जो दाल का पेस्ट है इसे दो तीन चम्मच इस पत्ते के ऊपर गिरा दीजिएगा और इसको अच्छे से फैलाइएगा पूरे पत्ते में। ये गुजरात में Arabi ke Patte पूरे साल मिलती है, बहुत अच्छी लगती है, इसकी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है, इसलिए मैं लेके आई और इसे बना के आपके साथ इसका, इस सब्ज़ी, इसकी सब्ज़ी मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ। देखिए एक पत्ते में बहुत अच्छे से फैला ली। अब दूसरे साइड से फिर इस पत्ती को रखूँगी और इस पे भी दो तीन चम्मच लिक्विड गिरा दूँगी और अच्छे से इसको फैला दूँगी इस तरह से। इसी तरह से आप सारे पत्ते को डाल के फैला दीजिएगा बढ़िया से। जब सब में पत्ते में लग जाए, लपेटा जाए तो इसको रोल कर लीजिएगा। पात्रा का प्लेट में मैं थोड़ा सा तेल लगा कर और इसको रख ली थी और इसमें रख ली रोल कर रहा हुआ जो पत्ता है। अब इसको क्या है ना, गैस चूल्हा पे कढ़ाई रखी थी, इसमें डेढ़ गिलास पानी रखी हूँ और पात्रा का प्लेट को इस तरह से रख दूँगी इसको पकने के लिए। पंद्रह से बीस मिनट फुल आंच में पकाऊंगी भाप में। देखिए पूरी तरह से पक गई और जब ये पूरी ठंडी हो जाए तब इसको जितना चौड़ा आपको इसका पीस की मोटाई चाहिए उस हिसाब से इसको काट लीजिएगा चाकू से। थोड़ा मोटा पसंद है तो मोटा काटिए, पतला है तो पतला पतला काट लीजिए इस तरह से। और इसको क्या है ना, आप उड़द दाल के साथ एक बार बनाइएगा। ये बेसन के साथ भी बनती है पर उड़द में इसका टेस्ट कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है। देखिए इस तरह से कट गई है सब।
और ये सब कट गई है। अब देखिए मालपुआ वाली जो ताई आती है ना, उसमें मैं एक कटोरी तेल डाल दी थी और जितना भी काटी हूँ ना अभी Arabi ke Patte को लपेटा हुआ, इसको सबको रख दूँगी और इसको क्या है ना, मीडियम आंच में फ्राई करूँगी। एक साइड अच्छे से पक गई है, बहुत कम टाइम में ही ये पक जाती है, एक मिनट टाइप इसमें लगा है मुझे समय। अब इसे पलट रही हूँ। इस तरह से आप इसको क्या कढ़ाई में भी फ्राई कर सकती हैं, जिसमें आपका मन है उसी में फ्राई कर लीजिए। और जब दोनों साइड से फ्राई हो जाए तो इसको निकाल लीजिए प्लेट में। मैं इस तरह से सब जितना फ्राई हो गया है उसको मैं निकाल ली इस तरह से। अब प्याज एक मीडियम साइज़ का ली, उसको रफली काट ली थी, एक कटोरी ले रही हूँ और दो हरी मिर्च ले रही हूँ और टमाटर को बारीक पीस ली थी, एक कटोरी ले रही हूँ और आधी कटोरी धनिया की पत्ती रफली कटा हुआ और चार तेज़पात ले रही हूँ धो के। मिर्च पाउडर स्वाद अनुसार, नमक स्वाद अनुसार, सरसों का दाना वन फोर्थ चम्मच, जीरा वन फोर्थ चम्मच और एक चम्मच भर के लहसुन का पेस्ट, गरम मसाला या सब्जी मसाला एक चम्मच और आधा चम्मच हल्दी ले रही हूँ मैं, इसको आप कम ज़्यादा कर सकती हैं। अब गैस चूल्हा पे मैं कढ़ाई रखी हूँ फुल आंच पे और जो तेल से अभी फ्राई की थी ना ताई में, उसका तेल बहुत बच गया था, उसको ही उसी तेल का यूज कर रही हूँ मैं तीन चम्मच और इसमें वन फोर्थ चम्मच जीरा, वन फोर्थ चम्मच सरसों डाल दी, बढ़िया से चटक गई है। अब इसमें तेज़पात डाल दी चार और हरी मिर्च और प्याज भी डाल दी एक कटोरी और दो हरी मिर्च डाल दी। उसको क्या पिंक कलर में ही फ्राई करना है, ज़्यादा जलाना नहीं है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दूंगी और हल्दी आधा चम्मच ले रही हूँ और इसको थोड़ा नमक और हल्दी को प्याज के साथ थोड़ा भून लूँगी। देखिए इस तरह से मैं भून ली हूँ, बहुत अच्छे से इसमें फ्राई हो गई है। अब प्याज जला भी नहीं है और इसमें टमाटर का प्यूरे जो बारीक पीस के रखी थी ना, एक कटोरी इसको डाल दी हूँ और लहसुन का पेस्ट एक चम्मच भर के ली थी उसको भी डाल दी। इसको भी डाल के अब बढ़िया से चलाइए, भूनिए और मिर्च पाउडर स्वाद अनुसार ले लीजिए, मैं स्वाद अनुसार ले ली हूँ और इसको भी डाल के चला दूँगी बढ़िया से इस तरह से। अब इसमें गरम मसाला या सब्जी मसाला जो है आपके पास, आधा से एक चम्मच डाल दीजिए, इससे टेस्ट बढ़ जाएगा। और इसको क्या है मीडियम लो हाई करके इसका मसाला को बहुत अच्छे से भून लीजिए इस तरह से। और क्या थोड़ा सा और मैं इसमें हल्का सा पानी डाल के मसाला को फिर से भूनूंगी ताकि जितना इसमें कच्चापन है ना वो पूरा तरह से ख़त्म हो जाए और प्याज पूरी तरह से गल जाए। देखिए मैं इस तरह से ढक कर इसको बीच-बीच में इसी तरह से चलाती रहूँगी। कभी आंच को मीडियम कर ली, कभी कम। अब मेरा मसाला भून गया। अब इसमें डेढ़ गिलास पानी मैं डाल दूँगी।
इस तरह से। अब इसमें थोड़ा धनिया पत्ती डाल दूँगी और इसको डाल के फिर ढक्कन हटा के मैं इसको थोड़ा सा चला दूँगी। और जब एक खौलने लगे ना तो जितना फ्राई करके अभी निकाली हूँ ना, इसको डाल देना है इस रस में। खौले तभी डालिएगा आप। अब इसमें थोड़ा सा मैं धनिया पत्ती और डाल दी। और जितना फ्राई की थी ना Arabi ke Patte को उड़द दाल के साथ, इस सबको आप डाल दीजिएगा इस तरह से। और हल्का से ऊपर रस इसको इस तरह से इसे डुबकी लगा दीजिए। और पाँच मिनट के लिए फुल आंच में इसको ढक कर पकने दीजिए बहुत अच्छे से। देखिए कितनी अच्छे से पक गई है। और आपको जितना इसका ग्रेवी पसंद है उस हिसाब से इसका रस आप कम ज़्यादा बढ़ा सकती हैं, कर सकती हैं। बहुत ही टेस्टी बन गई है, रेडी है। अब इसको मैं शीशे के बड़े से बॉल में मैं निकाल ले रही हूँ। अगर आपको मेरे Arabi ke Patte ki sabji अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.